प्रेंड्स स्वागत थे आप सभी का मेरेज़्टी चैनल स्वी कोचिंग क्लासेस पर और आज हम लेकर क्या हैं क्लास टेंथ रसायन विज्ञान का चैट्टर नमबर फ़र्स्ट जो कि है हमारा रासायनिक अभिक्रिया एंद इक्वेशन और इस चैप्टर में सबसे पहले हम पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है यानि केमिकल रियक्संस तो चलिए देखते हैं केमिकल रियक्संस की परिभासा क्या है जानते हैं इसको जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में क्रिया करके एक नए पदार्थ का निर्मार करते हैं जिसके गुड मूल पदार्थों से भिन होते हैं रासायनिक अभक्रिया कहलाती है यानि कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिल करके एक नए पदार्थ का निर्मारक करते हैं तो उसे हम रासाइनिक अभिकरिया कहते हैं तो आगे देखते हैं क्या पताया गया है हैं जिन्हें तीर के दाइं और लिखा जाता है रासानिक अभिकरिया में भाग लेने वाले पदार्थों को हम अभिकारत कहते हैं और जिन्हें अभिकरिया में बाइं साइड में लिखा जाएगा आइरो के बाई साइड में लिखा जाएगा और बनने वाले पदार्थों को हम उतपाद कहते हैं जिन्हें मभगरिया में दाइं साइड में लिखते हैं तो सलिए देखते हमने एक्जामपल भी लिखा हुआ है जब मैगनिसियम को आक्सीजन की प्रजेंस में या वा अभिकारक और बनने वाला हमारा पदार्थ जो मैगनिसियम आकसाइड है इसको हम कहेंगे उतपाद यह हो गई हमारी राजानी का विक्रिया के डिफनेशन और उसमें जो बाते बताई गई थी कि अभिकारक क्या होता है उतपाद क्या होता है मैंने आपको बता दिया है आपको रशानी अभिक्रियाओं के उधारणा देखते हैं तत्तफके इसका स्क्रीन सौड़ ले दिजिया फिर हम आगे चलते हैं जैसा कि हमारी स्यर्ट किताब में कुछ दैनिक एक्जामपल भी दिया है राशानीक अभिक्रियाओं के जैसे हम लिक लेते हैं एक्जामपल के लिए दूध से दही का बनना दूध से दही का बनना दूसरा दिया है अमारा लोहे पर लोहे पर जंग लगना तीसरा हमारा जो दिया गया है वो सरकरा से सरकरा से इलकोहॉल का बनना इलकोहॉल का बनना कुछ हमारे दैनिक इग्जामपल जो दिये गए जैसे कि हमारा दूध से दही का बनना जो कि हमारा एक रासानिक अभगरिया होती है रासानिक परिवर्तन पर डिपेंड करती हैं जो हमने क्लास 9 में भौतिक और रासानिक परिवर्तन को पढ़ा था उसी पर डिपेंड करती है यहां पर देखते हैं और सरकरा से इलकोहल का बनना इन दोनों की जो प्रासेस होती है उसे हम कहते हैं किड़वन सूच मजीवों की उपस्थती में दूद से दही बन जाता है और सरकरा से निरमाड़ हो जाता है लोहे पर जंग लगना इसमें ऐřन जो लोहा होता है जो ऐरन होता है वो वाई मंडली आकसीजन और जलवास के साथ एक क्रिया करके आइरन आकसाइड बना लेता है जो लोहे में जंग के रूप में जमा हो जाता है तो ये हो गए हमारे कुछ एक्जामपल अब हम देखते हैं किसी भी रासानिक अभक्रिया को व्यक्त करने के लिए हमारे पास दो मैथड होते हैं दो समी करने होती है एक होती है सब्द समी करना और दूसरी होती है रासाइनिक समी करना तो चलिए देखते हैं पहला हम सब्द समी करना कि सब्द कि समी करना सब्द कि समी करना वर्ड एक्वेशन वर्ड एक्वेशन कहेंगे इसको इंगलिष में सब्द समीकर्ण सुनिएगा डिफिनेशन मिल्कुल आसान है सब्द समीकर्ण की जब किसी रासानिक अभक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों और उतपादों को सब्दों के माध्यम से समीकर्ण के रुप में द्यत्त किया जाता है तो उसे हम सब्द समीकर्ण कहते हैं चलिए इसके परिवासा लिख लेते हैं जब जब किसी अभक्रिया में भाग लेने वाले जब किसी अभक्रिया अभिकारकों वा उत्पादों को सब्दों के माध्यम से सब्दों के सब्दों के माध्यम से समीकरण के रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे सब्द समीकरण कहते हैं तो उसे सब्द समीकरण कहते हैं सब्द समीकरण कहते हैं या जब किसी अभक्रिया में भाग लेने वाले अभी कारकों और उतपादों को सब्दों के माध्यं से समीकरण के रूप में परदर्शित किया जाता है या व्यत्य किया जाता है तो उसे सब्द समीकरण कहते हैं, अब हम इसके example कुछ देखते हैं कि कौन-कौन से एगजम्पन है उसक्राइब स्क्रीचर ले लिए फिर हम आगे चलते हैं अव्यdest Eck Yeah क yol पने स्क्रीं वे लिया होगा करो हम सब्द शंवीकरण के कुछ उधा दहनां दिखते हैं कि क्या होते हैं यजल का के निरु और जल का निर्माड हमने सब्द समय करनी पहले एक्जाम पर लिया है है hydrogen है और oxygen है तो देखिएगा हम इसको लिखेंगे hydrogen hydrogen प्लस oxygen और यहां लिख देंगे जल वाटर या इसको हम हम डाइऑ हैड्रोजन मोन behö लिख सकते हैं वाटर को हम डाइऑ हैड्रोजन मोनव लिख सकते हैं तो इस प्रकार से जहब किसी भी समय करण को हिंदी सब्दों के माध्यं से लिकर के प्रदल सित करते हैं तो उसे हम सब्द्द्द ऐसला करते हैं एlaration दूसरा एक्जामपल भी देख लिखते हैं हम जैसे हमने लिख दिया कार्बन डाइक्साइड का निर्मार कार्बन डाइक्साइड का कार्बन डाइक्साइड का निर्मार कार्बन डाइक्साइड का निर्मार कार्बन डाइक्साइड का निर्मार के दूसरा एक्जामपल हमने होता है करबन डायक्सइड का फरमला सीओ इसमें कौन-कौन कार्बन है और आक्सिजन है तो हम लिखेंगे कार्बन प्लस आक्सिजन कार्बन प्लस आक्सिजन और इधर लिख देंगे कार्बन डायक्साइड कार्बन डायक्साइड कार्बन डायक्साइड कारबन डाइकसेट तो यहां हमारा कारबन और आकसीजन जो हमने इधर लिख दिया है और उससे बन गया हमारा कारबन डाइकसेट तो इस अभकरिया में कारबन और आकसीजन हमारे हो गई क्या अभिकारक इस अभकरिया में कारबन आकसीजन क्या हो गई अभिकारक और बनने व अभिकारक और बनने वाले पदार्थ को हम कहेंगे उत्पाद यानि जो पदार्थ हमारे आईरो के बाइं साइड में लिखे होंगे उनको हम कहेंगे अभिकारक और जो आईरो के दाइं साइड में लिखा होगा उसको हम कहेंगे उत्पाद तक तक कि आप इसका स्क्रेंट सौ ले लेजिए फिर हम आगे बात करते हैं